दिल्ली प्रधानमंत्री मोदी जी से मिलने मेरा इनिशिएटिव था ना ना कि नीतीश जी का। हमने ना प्रस्ताव रखा था, तो क्या हम भाजपा से अलायंस करने जाते हैं?
Bihar की सियासत इन दिनों पूरी तरीके से गर्म है। लगातार ये कयास लग रहे हैं कि Bihar की सियासत बदल सकती है। नीतीश कुमार ने बीते दिनों जिस तरीके से अपने विधायकों को बहत्तर घंटे का अल्टीमेटम दिया था, राजद सुप्रीमो इसी बीच Patna पहुंचे, तो अब कयास जरूर लग रहे हैं कि Bihar की सियासत बदल सकती है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राष्ट्रीय जनता दल एक साथ आ सकते हैं, लेकिन इसी बीच नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सफाई दी और कहा कि ये तमाम बातें पूरी तरह काल्पनिक है। क्या कुछ कह रहे हैं नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव, पहले आप वो
जो नजदीकियां बढ़ी है उसको लेकर।
नजदीकियां बढ़ी हैं उसको लेकर ये कार्रवाई हुई।
अब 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 आप देखिए, इससे पहले भी छापे पड़े हैं, हम लोग तो बचपन से छापे देख रहे हैं, पड़ रहा है। अब जिसकी जो समझ है वैसे ही काम करता है, किसी और को समझ किस प्रकार की होगी वैसा काम किया होगा। लेकिन क्या है नहीं है मामला, ये कोई पहली बार और अंतिम बार भी नहीं है।
क्या जेडीयू आरजेडी सही में नजदीकी?
एक बात समझ लीजिए, this is not the first time and it not gonna be the last time. जब तक कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन यानी संवैधानिक संस्थानों का दुरुपयोग होता रहेगा, हम पर छापे चलते रहेंगे।
तो आपने सुना नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सीधे तौर पर कहा है कि ये जो राजद और जदयू के एक साथ आने की बात है, सरकार बनाने की बात है, ये तमाम बातें काल्पनिक है। उन्होंने एक उदाहरण भी दिया, दिया है। उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि जातीय जनगणना को लेकर प्रधानमंत्री से मिलने का प्रपोजल हमारा था, लेकिन इससे ये मायने नहीं होते हैं कि हम और भाजपा अलायंस, अलायंस कर लेंगे, ये सब काल्पनिक बातें हैं। अभी फिलहाल उन्होंने सीधे तौर पर राजद और जदयू के साथ आने की पुष्टि नहीं की है और उन्होंने कहा कि ये सब काल्पनिक बातें हैं, लेकिन Bihar के राजनीतिक गलियारे से जो तस्वीरें निकल के आ रही है वो सीधे तौर पर यह बयां करे कि कहीं ना कहीं बीजेपी और जदयू के जो सुर हैं वो एक नहीं है। और राजद ने पोस्टर के जरिए ये दिखाने की कोशिश भी की है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राष्ट्रीय जनता दल के सुर एक साथ हैं, तो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव यानी कि राष्ट्रीय जनता दल और जदयू एक साथ आ सकती है। Bihar के राजनीतिक गलियारे में बड़ा उलटफेर हो सकता है। अब देखने वाली बात यह होगी कि Bihar के राजनीतिक गलियारे में क्या कुछ उलटफेर होता है, क्योंकि अब नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी Patna पहुंच चुके हैं, लालू प्रसाद यादव पहले से ही Patna में है और जरूर कुछ ना कुछ उलटफेर की आशंका जरूर जताई जाएगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी अपने विधायकों को अल्टीमेटम दे चुके हैं कि वो Patna में ही कैंप करें। राज्यसभा चुनाव को लेकर आरसीपी सिंह भी फिलहाल अभी नाराज चल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं राजनीतिक गलियारे में गहमा-गहमी तेज है, गहमा-गहमी तेज है। क्या कुछ अपडेट्स होंगी वो भी हम आपको जरूर बताएंगे। तब तक के लिए बने रहें HD News के साथ और देखते रहें The HD News।